शुक्रवार को राजधानी भोपाल के जागीराबाद इस्तीद वार्ड 42 में ग्रहिणी महिलाओं को रोजगार मुहेया कराने के मकसद से समास सेवी जावेद मंसूरी ने एक बैठक का आईजन किया जिसमें वार्ड की कई महिलाओं ने हिस्सा लेकर रोजगार पाने के गू और वही काम शेहर के महिलाओं भी खुद का काम का शुरू कर रही है समास से भी जावेद मंसूरी ने जानकर देते वे बताया कि कोर्णा प्रकौप के चलते देश में लगाए गए लागडाउन से कई लोगों के रोजगार छिन गए हैं लोगों के पास नोक्री नहीं होने लोगों की हालत बहुत खराब होगय है और बूलगु बिजनस ठाप हो गा है तो हमने आज यहां महीलाओं के लिए जो घर में महीलाएं जो रहती हैं उनके लिए हमने ये मिटिंग रखी थी के अपने बिजनस को मतला अपने पती के साथ साथ कंदे जगंदा मिला कर कुछ कुछ बिजनेस करते ने तो इसलिए हमने थोड़ी सी एक बिजनेस मीटिंग रखी थी वाट की वाइट की महीलाओं को योज वाइट की महीलाओं को अपना आत्म निर्वर बनाने के लिए पूरी प्रियास कर रहा हूं और इंशालला करता रहा हूं मेरा नाम अफशा है मेनारी शक्ति की अध्यक्षू और आज हम लोगे मीटिंग में जो आए हैं वो खास इसलिए आएं कि हमें मालूम है कि हमारी सरकार नाकाम हो चुकी है लागडाउन की वज़ा से हमारी सरकार ने लोगों को रोजगार नहीं दिया सिवाए लागडाउन के और ऐसे में जाविद मनसूरी ने लागडाउन में भी लोगों की साहिता करी खरीब होगी अमीर सभी लोगों की साहिता मनसूरियों क्योंकि और हम तुम चाहें कि जाविद को टिकेट मिले यहां से हम महिलाएंगे सब इकटा हो कि हम लोगों की चाहिए कि जाविद को टिकेट मिल जाए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना पुले